यालो फ्रेंड्से आजे आपने इनवल्यूट एकले शूंँ इन उपयोग क्या थाई छे और के विर्थी डरोग करू एना विशेच चर्चा करी शूँ यहां अगर इन्वोल्यूट नो उप्योग दर्सावेलो चे इन्वोल्यूट नो उप्योग गियर टूथ एनी डिजाइन करवा माटे थाई चे तमें यह जोई शको छो एक गियर माथे बिजागी अर्माज यहारे पावर ट्रांस्मिशन थत वोई अथफा ट्रांस्मिट थत एक यहारे आविडिदे जो शेइफ होए यह आटाइप नोशेइफ होए तो एनि अंदर मिनिमुम फ्रिक्षन थाई चे ने मेकसिममां पावर ट्रांस्मिशन अध्वाद्वाट ट्रांस्मिट करी सकाई चे तो ए शेप के वीडिदे ड्रो करो एनी जे मेथड चे ए बाई आपेली होई एवो चोरज एवो स्क्वेर एना माटे इन्वोल्यूट ड्रो करो तो इन्वोल्यूट एटले सुंग इन्वोल्यूट एटले अपणे एकदम साधी भासा मां कईए तो कोई पन रेग्यूलर शेप होई एनी फरते कोई स्ट्रिंग विटी देए आपणे धारो के चोरज चे स्क्वेर चे एना फरते आपणे दोरी विटी देए एन्नों एक रिवोलुशन सुधी विटी देए अन आपड़े जोई ए फिर्स्ट फोल रोव और स्क्वेर ऑफ गीवन डिमेंशन एट इस 25 mm 25 mm सैडलेंद फाड़ एक चोरज ग्रो करो इन अपने नाम पी देए A B C D endpoints नव टेक बियाज सेंटर बी एस रडियस दो एन आर्क लाक दिस बीने केंदर राखो बी एज़ी रडिय इस लोग दिस 25 mm एने चाप मारो सी बीने लंबाओ एब एक पॉइंट जी आगल मले एपॉइंट एन आपले नाम आपिए पॉइंट पीवन त्यार पची हावे आपले दोरी ने छोड़ता जेए चे तो चाप मारी होई तो के विर्दा करीशों येस टेक पॉइंट पॉइ प्रवन एज रदियस ड्रो एन आर्क लाग दिस ब्रवर अने अब बीसी सीदी लंबाइ चे नाबज यू लंबाओ आव यूड़ता एंट पॉइंट मलसे एन आपले नाम आपिए पॉइंट पीट पीटी पॉइंट मांटे सूखर इसू एक्सेंट एड लिए दिस दिरेक A Center, A P3 Radius, Draw an arc, Extend Line BA, so this is Point b4 Now what's about this length A P4. Yes A P4 लंबाइ लिए लिए खिर लिएस है that is four times of side length, that is 25 x 4, that is 100 mm. 100 mm था है जी टोटल लंबाइ ? आउन्से कौव कोल्ड एस इन्वोल्यूट तो आएकदम सिंपल मेथड छे इन्वोल्यूट ड्रोग करेंट प्रेड़ीं अई यह आपने तमी ज्यारे इंविलूट ड्रो करो त्यारे कवद नू नाम अपवानू आज ये करवेचर शेप ड्रो करेलो छे ए डार्क ड्रो करेलो वह जुए बाकी नी बद्धा पॉइंट आने बद्धी लाइनों एकदम लाइट ड्रो करेली होवी जुए अई यह स्क् 25 x 6 एकले 150 mm था से एले जेम नंबर ओफ साइड्स वर्थी जासे अथा दायमेंशन वर्थी जासे एनी साइड लंबाई वर्थी जासे एम आदोरी नी लंबाई वर्थी जासे राइट नेक्स प्रोब्लेम दो एन इन इन वलूट ओफ हेग्जागोन साइड लेंध 25 mm तो प B E F हवे अणिंवोलित जाएड आपड़े इन्वोलित द्रोग परोओ ह्योच तो बे साइड द्रोग रिशकांई एड ड्रोग बिला इन्य आखे स्ट्रिंगन्न लंबाई करी दो फ्त्रिंगन् outdoor करेंसे अक दोरी छोडि दो एक रिवलूशन माटे तो इनी लंबाई साथ 25 x 6 150 mm 150 mm लांबी एक लाइन ड्रो करो ने अंड पॉंट ने नाम आपो पूंट P1 त्यार पची आज ये लंबाई छे ये लंबाई नी चाप मारवानी चे लेक टेक B C as a center, B P1 as a radius, draw an arc and extend B C, B C ने लंबाओ त्यां गड़ एक एंड पॉंट मल से इना पॉंट P2 तो P3 माटे सू करी सू, C D ने एक्सेंड करो, C center, C P2 जे लिए रेडियस, draw an arc ये ये पॉंट P3 मल से, जो अहिया दर वक्ते radius नी लंबाई जे चे ये घटती जाई छे, पेली वक 20 वक्ते C P2 जे लिए रेडियस लिदी, हावे 3 वक्ते लेवानी D P3, D as a center, D P3 as a radius, extend D E and mark point P4, हावे P5 माटे EF ने एक्सेंड करो, ये आगल पॉंट मल से P5, P6 माटे AF ने एक्सेंड करो, ये पॉंट मल से P6, आने छेले P6 A जे लिए रेडियस, A center, draw an arc, तो आई रिते प अने अगर ना प्रोब्लेम माट जे में draw करियो, ये रिते पॉंट तमें इन्वल्यूट जो करी शको, ये ये रिते पॉंट तमें इन्वल्यूट जो करी शको, ये आपड़े आवी ते पॉंट स्टार्ट करी शकाई, A is a center, A, B is a radius, draw an arc, again F is a center, F P6 is a radius, draw an arc, and so on, आक आप ये तियार पच्चे ने नाम आपवानू, involute, right, I hope it is clear to you how to draw this involute, हवे त्रीजो प्रोब्लेम, draw an involute of triangle, side length 50 mm, 50 mm बाजुनी लंबाय होई, ये वे त्रीकों ड्रो करो, आने ये ये नो इन्वल्यूट आपड़े draw करवानों छे, तो ये इन्वल्यूट ड्रो करवा माटे, 50 mm, हवे अईया आपड़े, फर्स्ट मेथर थी, इन्वल्यूट ड्रो करिये चे, तो टेक A as a center, A B as a radius, draw an arc, extend C A, C A ने लंबाओ, ये ये प्पोइंट मल से, ये आपड़े नाम आपड़े, point P1, तियार पच्छी, C center, C P1 as a radius, draw an arc, extend B C, तो ये ये प्पोइंट मल से, ये center लेवानू, B, draw an arc, extend AB, and this is point P3, तो आप टोटल लंबाइ था से, 50 x 3, तो ये 150 mm, तो आथ है क्यू, triangle माटे नो, involute, आपड़े, square, hexagon, triangle, ये ये पंटागोन माटे पाने, involute draw करी शकाई, और सर्कल माटे पाने, involute draw करी शकाई, और सर्कल माटे पाने, involute draw करी शकाई, अवे dimensional पहलू छे, आपने, draw करी शकाई, that is 50 mm diameter, इनो एक वर्तो ट्रो करो, येना, एक सर्काई भाग करी दो, ये आठ भाग करेला छे, ये ना मापी दो, one days, two days, three days, up to eight days, हवे, आज ये circle छे, येना, उपर आपड़े दोरी वीटी देए, तो एक revolution माटे जो आपड़े दोरी वी चे, so find out its periphery, periphery is equal to pi into d, that is 157 mm, in this case, तो ये एक सर्काई भाग करेला छे, तो एटलाज भाग आपड़े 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 लंबाई चे, येना, एक सर्काई आठ भाग करेला हो, ये लेके, eight days to p, ये लंबाई चे, येना, एक सर्काई आठ भाग करेला हो, तो आपड़ 7 mm ना पॉण एक सर्काई भाग करवाला, बदा पॉइंट ने नावापी दो, one, two, three, four, five, six, seven, right, हवे आज ये पॉइंट नंबर वन डेस चे, ये माथी आपड़े आओ वन लंबाई जे ड्रो करेली चे, येने पर्पेंडिकिलर लाइन ड्रो करवानी, और इन अधर टेंजेंट टूदिस शर्कल पासिंग थू पोईंट वन डेस की one डेस माथी य eerste लाइन ड्रो करो कि जिया स्रकल ने सपर्शक भने एन्ने टेंजेंट बने जेथी करेंडें आ एंगल जे जे चे ये थासे 됩니다. 90-degree है कि यविटेटे 2डेस माथी लाइन करो करो कि जथी सर्कल ने सपर्षक बने यह वर्तिकल लाइन ड्रो अब्ले करो जथी करीने अंदर नों इंगल नाइनटी डिग्री बने तो बद्दा पोइंट मां थे यह विर्थे लाइन ओ ड्रो करीदो वन डेज टूदेज थी डेज तो डेज पी अचाप मारो आयक प्यट मार्शन एट इस पॉइंट पीट माठे मेजर दिस इस स्टंस 3 2p आध इस्टंस चना आपने परिकरमा शेट करो 3Ds ने center राखो नहीं चाप मारो this is point P3 4P जेरली radius लो 4Ds ने center राखो draw an arc so this is point P4 नहीं प5 मर से P6, P7 that is distance between 7 to P 7Ds radius 7Ds center mark here point P7 नहीं चलू point P8 ये नहीं आ हो से हमें बद्दा point ने smooth को दी जोइन करो एला आवी रिते एक कव मर से एक कव नू नाम छे involute आने involute ड्रो करो त्यारे अटली वस्तों नू ध्यान राखवानू पेलो आजे कव जे छे स्मूद कव हो जोई ये पछे भी जू इननो starting point आहीं आसे आपी point आने end point आहीं आसे आप बद्धा point ने sequence मा smooth कव जोईन करवाना त्यार पछे ना डायमेंशन लखवाना ये लेके डायमेटर 50 mm and this length of string is 157 mm आजे involute छे एस post देखावो जुई ये बाकी नी बदी नीचे नी लाइनों ए लाइट ड्रो करवानी आने आप माप अहीं जे लखे लाचे 12P, 22P, 32P ए लखवा फरजियात नाथी पान आपड़े एक्जाम नी अंदर यादरी जे एटला माटे आपड़े आपड़े लखे चे इन्वल्यूट ड्रो करवानों क्वेस्चन चीटिवनी एक्जाम मां साथ मार्क्स मां पुछाई चे हवे पांच मोँ प्रोब्लेम अ स्ट्रिंग इस वाउंड अराउंड अ सर्कल ओफ डामेटर 50 मिलिमिटर विद श्ट्रिंग ओफ लेंद 165 मिलिमिटर जो अहीं इन्वल्यूट पुछाई लूचे थोड़ूक स्ट्रिक्ट थोड़ूक ट्विस्ट करीने पुछाई लूचे कि अहीं एक सर्कल ओफ लूचे जेनू डामेटर 50 मिलिमिटर चे एना फर्ते आपड़े दोरी वीटवानी चे अन्य दोरी नी लंबाई पेला थी आपेली चे 165 मिलिमिटर तो एना माटे आपड़े कव ड्रो करवानों चे कव नू नाम आपेलू न थी तो आपड़े समझी जेवानू दोरी वीटवानी चेहू की देलू चे एतला माटे जे कव मढसे ए कव हो से इन्वोल्यूट तो सुथी पेला अकाउड रो करो स्वरी सर्कल रो करो चेनों डायमेटर आपेलो जे 50 mm आथवा रादियस थासे 25 mm आथवा 2.5 cm त्यार पचे सर्कल ना एक सरका बाग करो आपने आठ बाग करेला चे नामा पीदो 123 अप्टू 8 अहिए अहिए पाई D करता वधार डिस्टंस आपेलूचे 165 mm राइट पाई D थासे 157 आपेलूचे 165 तो 165 mm डिस्टंस आगर एक पॉइंट पी मुको अने पाई D जिला डिस्टंस आगर एक पॉइंट मुको अने अहिए ध्यान राखवानू आ अपड़े अगर ना प्रोब्लेम मा जेम एक सर्खा आठपाग करेला था एम अहिए पने एक सर्खा आठपाग करवाना चे बन ए भाग 165 mm डिस्टंस आपकर वाना ना थी ए अपने आठपाग करवाना चे ए 157 mm जे लंबाई चे लगे पाई D जिला लंबाई चे एना करव बाकी नू 165 माइनस 157 एलेक 8 mm डिस्टंस छे ए छोड़ी देवानु छे एक यह पिक्चर मा आउस से नहीं ए छेले नहीं जरूर पड़ से बच्या बदा पॉइंट नाम आपी दो वन डेस टू डेस त्री डेस और सोन नाव सेम स्टेप्स एस वी दिन वी दिद अर्लियर यह बदा पॉइंट जिये चे वन टू त्री फोर इमाती टेंजेंट ड्रो करो स्पर्शक ड्रो करो के जे एस सरकल ने टेंजेंट बने अन्ने अंधर नी जे लाइन ड्रो करेली छे एन्ने ए परपेंडुकिलर बने हावे ना स्टेप्पण सरका छे टेक वन डेस टू पी जिरली रेडियस आ वन डेस पी जिरली रेडियस वन सेंटर एंड आर्क राइट यह पॉइंट पी वन मल से टू डेस टू पी जिरली रेडियस टू सेंटर एंड आर्क त्री डेस टू पी जिरली रेडियस आ थ्री पॉइंट सेंटर एंड आर्क यह पी थ्री मल से जो आई थाइट पोइंट मर्शेट शुक्त याँ दिस्टनस लेवान। अचलू डिस्टनस लेवान। 8-2 पीजिरली रेडियस, 8 सेंटर और याँ पोइंट मर्शेट पीएट। वे शुकरी शुक्त जो एट यह से तो ए त्यां जट रहेशे करांके दोरी नी लंबाई थोड़ी वधार्चे यह एकली दोरी एट्या छुटी रहेसे ए अकूर इवलुशन करता वधारे दोरी नी लंबाई आपे लिए लिए यह एल आही अज आगडे एलो आटलो भा बार बद्धा पॉइंट ने स्मूध का उथी जोइन करो एले कव मल से इन आपने नाम आपी देए इन्वल्यूट राइट सो दिस इस कंप्लेट इन्वल्यूट फोर गिवन डामेंशन यो आपी फाइव देस पॉइंट पीफाइव पॉइंट नहीं आजे एक्चुली अहीं आऊ पाथ ओफ एंडपोइंट ओफ श्ट्रिंग नेम दपाथ जो यह पाथ नू नाम पर नतिया पेलू कव नू नाम नतिया पेलू खाली डेटा जा पेलो छे के एक चोरस चे एना फरते एक दोरी ने मीटमा माम आवे छे दोरी नी लंबाया पेली छे 125 mm और चोरस नी साइड लेंथ आपेली छे 50 mm तो सोती पेला चे डैमेंचन आपेला चे ड्रो करी दो 50 mm साइड लेंद फाल गो करो और 125 mm जे दोरी नी लंबाया पेली छे एक दोरी आपटे ड्रो करी देजे यह एना पने नाम आप ये पॉइंट पी अथफा पी वन हावे आपने दोरी ने वीतवा एक पॉइंट पी तू मर से त्यार पच्छी डी सी ने लंबा ओ टेक डी ये जए सेंटर डीपी टू एज रडियस ड्रोएन आर्क तेकई जो आउन ट्वेंटीफफ़ आ पे लीजे तो यह पचास पेला घटीक एले 75 रेसे फरी पाची पचास गटीक एले 25 रेसे तो यह छेल माटेनो एलिप्स स्वरी इन्वल्यूट आविरित्या उसे इन्वल्यूट रोथ ही जाए त्यार पचे कवनु नाम लगवानू आ इन्वल्यूट जे शेप चे क्लीरली देखाव जुए बदा पेंडना नाम आपवाना अने बदा डाइमेंशन अपी देवाना अने बदा आप है और आ दो एक इन्वल्यूट खीया है टेखाव झाल आपवान इन्वल्यूट विर्भ जाए और धन्यूट